आज मैं आपको बहुत ज़्यादा हैल्दी और टेस्टी खजूर का मिलक शेक बनाना बताती हूं कैसे बनाया जाता है यह पीने में तो टेस्टी लगते हैं यह बहुत जल्ली बिबनके तयार हो जाता है जो कि आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा तो चलिए द 2-3 गंटे के लिए पानी में भिंगो दिया जिसे कि यह फूल जाए अब यह बादाम फूल गए है अब हम बादाम को इस तरीके से छील लेंगे यह जो हमने खजूर लिये हैं इनको इस तरीके से बीच में काटते हुए इसके अंदर जो बीच होता है उसे हम निकाल देंगे इस भीज को हम फैक देंगे छीमें निगे करण भीजर को कल देंगे लखी स हमने भादम को चील ये और अर मिक्सी का या लिया है जो हमने भादम लियिए ओंडर लिया है लिवकर अधियन काजुटे सब्सक्राइद बादम के लिए में काजू निटेस्टे के अपंगर रूटे अगर नेचुरा मिठास के साथ बनाना चाहते हैं, यह हमने एक प्लिकु ठर्डडा दूथ लिया है इसमें से हम आदा दूथ इसकी अदर डाल देते हैं अब इसे मिक्सी से महीन पीस लेते है अब हम इसे चेक कर लेते अब देख पारे है ये अभी गाड़ा है अब जो आदा कप दूद बचाता इसे भी हम डाल देते और इसे दुबारा से हम पीस लेते ये हमने पीस लिया है देखिए अब ये पीस गया है हम दो गिलास कजूर का मिलक शेक बना रहे हैं तो अब हम इस एक कप दूद और डाल देते हैं इस मिल्क शेक में खुश्बू अच्छी आए इसके लिए यह हमने तीन सा चार छोड़ी लाइची लिए जिसे पीस लिया है वो डाल देते हैं अब इस शेक को और भी ज़दा ठड़ना करने के लिए हम इसके अंदर थोड़ी से बरफ डाल द अब हम खजूर के मिल्क शेक को ठंद हंदा सर्प कर लेते हैं तो उसके लिए यह हमने दो ग्लास लिए हैं यह हमने एक टी स्पून सज्जा की बीज लिए जिसे हमने दस मिनट के लिए पानी में बिंगो दिया अब यह बीज फूल गया है देखिए अब दो चमा सज्जा क सब्सक्राइब देते हैं यहल्त के देखिए हमी फाइटे को ठंद मिल्के अगर नहीं मिलते हैं तो आप इन को ओलन думnd मिलते हैं और आप चाहें तो इनके बीना भी यह शेक बना सकते हैं Pent तो शेक बनाए था वो हम इसके अंदर डाल देते आप देख पारे कितने बढ़िया खजूर का मिलक शेक बनके तैयार हुआ है यह पीने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है आप भी इसे एक पार जरूर ट्राइ किसेगा आपको भी यह बहुत ज्यादा पसंद आएग आप चाहते इसके ऊपर आइस्क्रीम डाल सकते हैं अब हम इसे मिक्स कर देते हैं आप इसे गर्मियों ठंड़ ठंड़ पिया यह हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा फायदे बन दोता है क्योंकि यह हमारी बोड़ि को तुरंत ही एनरजी देता है जैसे गर्मियों में आप भार से आ रहे हैं आप इसे बना करके फिरीज में रख दे और जब भी आप आए तो इसे ठंड़ा ठंड़ा पी सकते हैं जैसे कि बच्चे थके हुए स्कूल से आते हैं तो आप उनको भी पिला सकते हैं उनको भी बहुत जादा पसंद आएगा अब इसके उपर थोड़ तो लाइक कर दीजेगा और जाद से जाद फ्रेंड फेमिली के साथ शेयर भी कर दीजेगा अब इसके उपर थोड़ से खजूर डाल देते हैं जिसे हमने चोटे पीस में काट लिया है अब देख पा रहे हैं ये मिलक शेप देखने में किता सुंदल लग रहा है और ये पी अब हम फिर मिलते हैं सितने की टेस्टी रेस्पी के साथ जब तक के लिए नमस्कार